नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। दोस्तों, आज हम अडूसा के फायदों के बारे में बात करेंगे। अडूसा को संस्कृत में वासा या वसु कहा जाता है और इंग्लिश में मालाबार कहा जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम अदातोड़ा वासिका है। यह भारत के अधिकांश भारत में एक जंगली झाड़ी के रूप में उगाया जाता है और इसे बाड़ बनाने में इस्तेमाल भी किया जाता है। इसके फल, फूल, जड़ें इत्यादि पत्तों का इस्तेमाल आयुर्वेदिक में किया जाता है और इसका प्रयोग हजारों सालों से किया जा रहा है। यह जीवाणु रोधी सूजन को कम करने वाले और रक्त को शुद्ध करने वाले गुण होते हैं। मालाबार नट संबंधी में आयुर्वेदिक में इस्तेमाल किए जाने वाले मुख्य औषधियों में से एक है। इसके उपयोग से ब्रोंकाइटिस, कफ, ठंड, दमा आदि रोगों में बहुत ज़्यादा लाभ होता है। यह एक सदाबहार झाड़ी होती है जिसकी ऊंचाई ढाई से साढ़े तीन फीट तक होती है। इसके फूल सफ़ेद रंग के होते हैं। यह पहाड़ी क्षेत्रों में पाया जाता है। आज हम अडूसा के फायदों के बारे में बात करेंगे। चलिए जानते हैं यह किस प्रकार से हमारे स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद है। यह दस्त में काफी लाभकारी होता है। अडूसा के फायदे हमें कई छोटी बड़ी बीमारियों में नजर आते हैं। इसकी पत्तियों के दो से चार ग्राम रस से दस्त और पेचिश के उपचार में राहत मिलती है। यही नहीं, इससे बवासीर की परेशानी से भी निजात पाया जा सकता है। यह एसिडिटी में भी काफी लाभकारी होता है। एसिडिटी या अपच में अडूसा का फायदे बहुत सारे देखे गए हैं। दरअसल यह पेट में संगठन को कम करता है, इसीलिए आपको अडूसा पाउडर, आंवला पाउडर और मुलेठी पाउडर को समान मात्रा में मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए। इससे आपको काफी लाभ होगा। यह ब्लीडिंग में भी काफी फायदेमंद होता है। अधिक खून निकलने पर यह आपको खून रोकने पर भी आपकी काफी मदद करता है। हरितकी और अडूसा के पत्तों को 400 ml पानी में उबालकर काढ़ा बनाएं और पानी के 100 ml बचने पर और इसको शहद में मिलाकर इसका दिन में दो बार ही प्रयोग करें। इससे आपको काफी फायदा होता है। इसका यह गुण वायरल रोगों में भी काम आता है। अडूसा के ताजे पत्तों का बना एक चम्मच ताजा रस शहद के साथ मिलाकर पीने से खांसी में राहत मिलती है। यह जोड़ों के दर्द में भी काफी फायदेमंद होता है। जोड़ों के दर्द यानी कि गठिया रोगों में भी अडूसा को फायदे बहुत ज्यादा प्रभावित होते हैं। इसके पत्तों का लेप लगाने से सूजन तो कम होती ही है, साथ ही जोड़ों के दर्द से भी आपको राहत मिलती है। यह गले की खराश को भी कम करता है। गले की खराश होना एक आम बीमारी है, लेकिन कई बार इससे भी परेशानी पड़ जाती है। इसलिए जब भी आपके गले में खराश हो, आपको एक चम्मच अडूसा का रस दो चम्मच शहद के साथ लेने से गले की खराश में आराम मिलता है। यह टीबी की बीमारी के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। टीबी में भी इसके फायदे बहुत ज़्यादा नजर आते हैं।
इसके लिए अडूसा के पत्तों का रस शहद, अदरक के साथ मिलाकर दिन बार तीन बार लें या फिर 10-10 ग्राम अडूसा के फूलों को इतनी मात्रा में मिश्री मिलाकर सुबह शाम एक गिलास दूध के साथ लें। इससे आपको काफी लाभ होगा। यह हमारे लीवर के लिए काफी फायदेमंद होती है। लीवर से संबंधित तमाम समस्याओं से निजात पाने के लिए हम अडूसा का प्रयोग कर सकते हैं। खाना खाने के बाद अडूसा के पत्तों का रस शहद मिलाकर इसे पीने से लीवर की समस्या में आराम मिलता है। यह अस्थमा विकास में भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। अस्थमा में श्वास लेने की समस्या श्वसन नली में सूजन के कारण होती है। अडूसा सूजन को कम करने में मददगार होता है। यह श्वसन नली और फेफड़ों की सूजन को दूर करने का उपाय बताती है। इसमें सांस लेने की प्रक्रिया को और इसमें कंपाउंड भी होता है। अडूसा का अस्थमा में फायदे के लिए पाँच पाँच मिलीग्राम अडूसा के पत्तों का रस शहद के साथ ढाई एम एल अदरक का रस मिलाकर लेना चाहिए। इससे आपको काफी लाभ होता है। अडूसा के पत्तों को पीसकर किसी कपड़े में बांधकर निचोड़ कर रस निकालें। 20 से 30 ग्राम रस दिन में दो से तीन चार बार पीने से नाक, मुंह और मल द्वार से होने वाली ब्लीडिंग बंद हो जाती है। यह बवासीर में भी काफी फायदेमंद होता है। इसके लिए अडूसा के पत्ते और सफ़ेद चंदन का चूर्ण मिलाकर पिएं और प्रतिदिन तीन ग्राम चूर्ण पानी के साथ सेवन करने से इससे आपको ब्लीडिंग की समस्या से लाभ मिलता है। तो दोस्तों, ये थे अडूसा से होने वाले फायदों के बारे में। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें।